नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त aman bhagat और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारी इस नई वीडियो में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन के कैमरा के लेंस में जो डस्ट चला जाता है उसका प्रॉब्लम को परमानेंटली कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो बेसिकली ये वाला जो प्रॉब्लम आता है फ़ोन के कैमरा में डस्ट जाने का, ये ज़्यादातर आपको front camera में देखने को मिलता है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फ़ोन के भी कैमरा में, फ्रंट कैमरा में बार बार डस्ट चला जाता है, जिसकी वजह से आप जब भी कैमरा खोलते हो तो पूरा ब्लर ब्लर एकदम पूरा धुंधला धुंधला दिखाई देता है, कैमरा एकदम क्लियर नहीं होता है। एंड आपको दोबारा से जो कि ये जाके दुकान में फिर से फ़ोन को खुलवा के साफ़ कराना पड़ता है। आप खुलवा के साफ़ करा के ले आते हो, फिर दो तीन दिन में फिर यही प्रॉब्लम हो जाता है, फिर साफ़ कराते हो फिर यही प्रॉब्लम हो जाता है। मतलब बार बार आपका कैमरा के अंदर में डस्ट चला जा रहा है, आप परेशान हो, आपका जो ये प्रॉब्लम है वो सही नहीं हो रहा है। तो बेसिकली आज की इस वीडियो में मैं इसका Permanent Solution लेके आया हूँ। मेरे बताए हुए प्रोसेस को आप एक बार अपने फ़ोन में अप्लाई कर देते हो तो उसके बाद आपका फ़ोन का जो कैमरा है वो कभी भी गंदा नहीं होगा, उसमें कभी भी डस्ट नहीं घुसेगा एंड आपका जो कैमरा है वो क्रिस्टल क्लियर क्वालिटी आपको प्रोवाइड करेगा। तो आज की इस वीडियो में जो जो स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा सब कुछ स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना। तो सबसे पहला चीज़ आप देख सकते हो कि मेरा ये जो फ़ोन है realme का फ़ोन है और मैंने इस जो कि ऐसे पीछे से पूरा खोल लिया है, ठीक है। देख लो इधर मैंने पूरा ये खोल के पहले से रख लिया है। तो अगर आपका जो भी फ़ोन हो, चाहे realme का कोई भी मॉडल हो, redmi का कोई भी मॉडल हो, Samsung का हो, या जो भी कंपनी का फ़ोन हो, जिसमें भी आपको अगर कैमरा में धूल जाने का प्रॉब्लम है कि फ्रंट कैमरा में धूल चला जाता है और आपका जो फ्रंट कैमरा धुंधला हो जाता है, तो मेरे बताए हुए स्टेप को फॉलो करना और आपका प्रॉब्लम hundred and ten percent fix हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये आपको इसी तरीके से खोल लेना है। हो सकता है कि आपका फ़ोन के मॉडल के अकॉर्डिंग अलग अलग प्रोसेस हो खोलने का, तो जैसे भी प्रोसेस हो आप यूट्यूब में सर्च कर सकते हो। अगर आप एक प्रोफेशनल हो तो आप खुद से भी खोल सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नहीं तो अगर आपसे नहीं हो रहा है, आपको डर लग रहा है कि आपका फ़ोन का कोई पार्ट्स खराब हो जाएगा आप खोलोगे, तो इस केस में आप क्या कर सकते हो कि आप कोई रिपेयरिंग शॉप वाले से जाके खुलवा सकते हो फ़ोन को, ठीक है। एंड खोलने के बाद जो कि है आप मेरे बताए हुए स्टेप्स को फॉलो कर सकते हो। तो बहुत ही ध्यान से फॉलो करना, मतलब कि थोड़ा सा भी ज़्यादा भी हड़बड़ी मत करना, क्योंकि फ़ोन में बहुत ही नाजुक नाजुक पार्ट्स रहते हैं, छोटे छोटे कंपोनेंट्स। अगर जिसमें से एक भी कंपोनेंट अगर आपका ख़राब हो जाता है तो आपका फ़ोन पूरा ख़राब हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा, ठीक है। तो ध्यान से करना जो जो स्टेप्स मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले मैं इसको लॉक कर देता हूँ फ़ोन को, ठीक है। तो इसको मैंने लॉक कर दिया। अब जैसे कि आप देख सकते हो फ़ोन के पीछे में जो कि है यहाँ पे ये स्टिकर लगा हुआ है, स्टिकर को मैं हटाऊंगा तो देख, जैसे कि आप देख सकते हैं ये रहा हमारा फ्रंट कैमरा, ठीक है। इधर में फ्रंट कैमरा है और इधर ये फ्रंट कैमरा का कनेक्टर है यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग फ्रंट कैमरा को इधर से खोल देते हैं। सबसे पहला चीज़ आपको यही करना है, आपको अपना बैक पैनल खोलने के बाद फ्रंट कैमरा को सबसे पहले खोल के बाहर निकाल लेना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने फ्रंट कैमरा को खोल के बाहर निकाल दिया। तो कनेक्टर रहता है, कनेक्टर को आराम से नाखून से आप उठा सकते हो, या अगर आपके पास ट्वीज़र है तो ट्वीज़र से उठा सकते हो। आप इसको खोल लेना। एंड खोलने के बाद इधर जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा लेंस है, इसी में जो कि धूल चला जाता है, जिसकी वजह से हमारा जो कैमरा है वो ब्लर ब्लर क्वालिटी का हो जाता है, अच्छा क्वालिटी का फोटो नहीं देता है, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या है, सबसे पहले आपको रीज़न पता करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो मैक्सिमम केसेस में जो आपका फ़ोन में जो डस्ट जा रहा है फ्रंट कैमरा में, उसका रीज़न रहता है ये एरिया, ठीक है। जो ये ऊपर का एरिया रहता है यहाँ पे स्क्रीन में जो कि गैप्स क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से डस्ट जो कि अंदर चला जाता है कैमरे में, ठीक है।
तो ये होता क्यों है? ये होता इसलिए कि अगर मान लीजिए आपने टेम्पर ग्लास एक बार चेंज कराया, आपका बहुत दिन पुराना टेम्पर ग्लास आपके फ़ोन में लगा हुआ था, आपने चेंज कराया, तो उसमें होता है क्या है कि जब प्रेशर लगा के टेम्पर ग्लास को उखाड़ा जाता है तो उसी के साथ जो कि स्क्रीन थोड़ा सा गैप क्रिएट कर लेता है इधर। जब आपका स्क्रीन में गैप इधर हो जाता है तो उसकी वजह से ही धूल घुसने लग जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, सबसे पहले मैं टेम्पर ग्लास को उखाड़ लेता हूँ अपना, जो मेरा लगा हुआ है पहले का। तो ये टेम्पर ग्लास को मैंने हटा दिया, ठीक है। एंड जैसे कि आप देख सकते हैं टेम्पर ग्लास हटाने के बाद मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, ये स्क्रीन है मेरा। एंड स्क्रीन में अगर मैं इधर नाखून लगाऊंगा तो इधर जैसे कि आप देख सकते हैं गैप है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा इधर में, ठीक है। इधर भी दिखा दूँ आपको, ऐसे समझ में नहीं आता है पर अगर नाखून लगाने से मालूम चलता है कि इधर में पूरा गैप हो चुका है, ठीक है। तो बॉडी से स्क्रीन के बीच में जो कि है हल्का हल्का पतला एक गैप है, जिसकी वजह से जो कि है डस्ट अंदर घुस जाता है। एंड अब हम लोग का जो कैमरा है उसमें प्रॉब्लम होता है। तो हम लोग को क्या करना है कि इसको सील करना पड़ेगा, ठीक है। ये एरिया को, ये एरिया हम लोग सील कर देंगे एंड उसके बाद कैमरा को फिटिंग कर देंगे, तो हम लोग का ऐसा प्रॉब्लम का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहला स्टेप तो ये है कि सील करने से पहले सबसे पहले आपको लेंस को क्लीन करना है, जितना भी गंदा लगा हुआ है सबसे पहले आप उसको क्लीन कर लो। क्लीन करने के लिए जो कि है आप कोई भी एकदम सॉफ्ट क्वालिटी का जो कपड़ा रहता है उसका इस्तेमाल करना है, एकदम जो फाइन क्वालिटी का बढ़िया कपड़ा रहता है, ठीक है, उसको इस्तेमाल करना। मैं इधर जो कि है आ, कुछ इस टाइप के क्लॉथ का इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये जो कि है चश्मा का जो डब्बा रहता है, स्पेक्स का डब्बा, पावर वाला ग्लासेस का जो डब्बा रहता है, उसमें मेरे को मिला था, तो मैं उसको यूज़ कर रहा हूँ। अगर इस टाइप का आपके पास क्लॉथ है नहीं तो कोई भी कोई बढ़िया क्वालिटी का क्लॉथ है, माइक्रो फाइबर क्लॉथ, तो आप जो कि है उसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो इधर जो कि मैंने क्लॉथ को ले लिया एंड उसके बाद जो कि है मैं कुछ एक डंटी को ले लूँगा। इधर आप कोई भी स्टिक ले सकते हो जो कि थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग टाइप का स्टिक हो। तो इधर जो कि है मैं एक माचिस की तिल्ली को ले लिया एंड अब मैं क्या करूँगा, इधर में जो कि है इसका क्लीन वाला जगह देख के, साफा वाला जगह देख के ये क्लॉथ का, इसमें मैं माचिस की तिल्ली को ऐसे लगा के ऐसे लपेट लूँगा, ठीक है। एंड लपेटने के बाद अब मैं इससे इसको क्लीन करूँगा। क्लीन करने के लिए आपको क्या करना है, इसके अंदर में ऐसे करके अंदर इसे घुसा देना है और ऐसे ऐसे इसे रोटेट करना है, ठीक है। देखो मैं आपको फ्रंट से दिखा रहा हूँ, तो जैसे कि आप देख सकते हैं सादा सादा क्लॉथ दिख रहा है। तो इस तरीके से आपको रोटेट कर करके प्रॉपरली इसको क्लीन करना है, ठीक है। ज़्यादा प्रेशर अप्लाई नहीं करना है, हल्का ही प्रेशर अप्लाई करना है, क्योंकि आप ज़्यादा प्रेशर अप्लाई करोगे तो हो सकता है कि लेंस पे स्क्रैच वगैरह आ जाए, तो इसलिए आपको हल्का हल्का ही प्रेशर अप्लाई करके अच्छे से आराम से इसको क्लीन कर लेना है, ठीक है। एक बार आपने क्लीन किया लकड़ी लगा के एंड उसके बाद अब आप क्या कर सकते हो कि ये लकड़ी को हटा दो एंड उसके बाद दूसरा कोई साइड ले लो कपड़े का एंड उसके बाद जो कि है उसको ऐसा पॉइंटेड बना के कपड़े को ऐसे ऐसे करके यहाँ पे पूरा आप अच्छे से साफ़ कर दो कि मतलब अंदर गंदा नहीं रहना चाहिए, ठीक है। गंदगी को आपको अच्छे से निकाल देना है जितना हो सके। तो इधर I think so गंदगी जो कि हमारा अच्छे से निकल चुका है, जितना भी पहले का गंदगी था इसके अंदर, ठीक है। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि गंदगी तो आपने अभी निकाल दिया, पर आपका जो कपड़ा है अगर उसमें से माइक्रो फाइबर्स अगर निकल निकल के अलग होते हैं तो आपको ये ध्यान रखना है कि इधर कोई माइक्रो फाइबर्स ना रह जाए, ठीक है। तो आपको वो भी प्रॉपरली जो कि सामने से देख लेना है, अगर इधर कोई माइक्रो फाइबर वगैरह कपड़े का रह जाता है तो उसको निकाल देना है, नहीं तो वो जो कि है कैमरे पे आएगा तो लाइन जैसा दिखेगा कैमरे में, इसलिए ठीक है मैं बता रहा हूँ कि उसको निकाल देना। तो मैं प्रॉपरली अगर चेक कर लेता हूँ सामने से एंड फिर आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने जो कैमरा का ग्लास था उसको प्रॉपरली क्लीन कर लिया है एंड यहाँ पे जो कि आप कोई भी गंदगी वगैरह नहीं है।
आप क्या कर सकते हैं, अगर आपके पास कोई लिक्विड वगैरह है जिससे कि ग्लास वगैरह को साफ़ किया जाता है, जैसे कि एक लिक्विड होता है, जैसे कि आपने देखा होगा अगर आप टेम्पर ग्लास वगैरह लगवाने जाते हो किसी दुकान में, ठीक है, तो वहाँ पे वो लोग एक लिक्विड का यूज़ करते हैं जिससे कि स्क्रीन को क्लीन करते हैं। तो उस टाइप का अगर आपके पास कोई लिक्विड है तो उसको भी जो कि है कपड़े पे स्प्रे करके उससे आप क्लीन कर सकते हो, ठीक है। डायरेक्टली यहाँ पे स्प्रे मत करना, कपड़े में स्प्रे करके आप हल्का हल्का उससे क्लीन कर सकते हैं एंड फिर ड्राई क्लॉथ से उसे पोंछ सकते हो, ठीक है। पर मेरे पास वैसा कोई स्प्रे नहीं था तो मैंने खाली कपड़े से ही क्लीन किया, ठीक है। क्लीन कर दिया है। अब उसके बाद क्या करना है, इसको यहाँ पे रख देते हैं। अब दूसरा स्टेप ये करना है, जो हमारा कैमरा है, ये कैमरे को जो कि है लेंस पे बिल्कुल भी हाथ नहीं रखना है, ठीक है। लेंस पे बिल्कुल भी हाथ नहीं रखना, इसको दूर से पकड़ते हैं एंड जो कैमरा का लेंस है इसको भी माइक्रोफाइबर क्लॉथ से क्लीन करते हैं। तो हमारा जो ये अलग क्लॉथ है इससे हम इसे प्रॉपरली क्लीन करते हैं। लेंस पे एकदम आराम से आपको कपड़ा चलाना है, ज़्यादा प्रेशर अप्लाई नहीं करना है, तो नहीं तो लेंस पे जो कि स्क्रैच वगैरह आ सकता है, ठीक है। तो प्रॉपरली एकदम आराम से लेंस के ऊपर थोड़ा-थोड़ा कपड़ा को सटाते हैं, बस हो जाएगा। ज़्यादा क्लीन नहीं करना है, ठीक है। ज़्यादा क्लीन का चक्कर में कहीं लेंस ख़राब हो गया तो दिक्कत आ सकता है आपको, इसलिए ज़्यादा क्लीन नहीं करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने लेंस भी क्लीन कर लिया। सिंपली हम लोग को इसे फिटिंग कर देना है। फिटिंग करने के लिए क्या है, इधर मैं ऐसे करके ऐसे आपको ये होल में इधर फिक्स करना है कैमरा को। आपका मॉडल के अकॉर्डिंग, जो फ़ोन का मॉडल होगा उसके अकॉर्डिंग अलग अलग स्टाइल का फिटिंग होगा। सबसे पहले तो स्टिकर हटा देता हूँ, ये कैमरे के ऊपर लगा रहता है, हाँ इसको हटा दिया। तो जैसे कि आप देख सकते हो कैमरे को इधर मैंने रख दिया है एंड इसके बाद जो कि है इसके कनेक्टर को हम सेट कर देंगे यहाँ पे। तो फटाफट इधर मैं कनेक्टर इसका फिट कर देता हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने जो कि कनेक्टर को भी लगा दिया है कैमरा का। एंड अगर चेक कर लेते हैं कि कैमरा हमारा प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो इधर जो कि मैं लॉक खोल देता हूँ सबसे पहले। तो दोस्तों इधर मैं अभी फ्रंट कैमरा कर रहा हूँ और जैसे कि आप देख सकते हो कैमरा हमारा प्रॉपरली वर्क कर रहा है एंड क्वालिटी भी पूरा क्लीन आ रहा है, ठीक है, क्लियर क्वालिटी आ रहा है, कोई गंदगी वगैरह नहीं दिख रहा है कैमरा पे, तो मतलब हमारा कैमरा एकदम साफ हो चुका है। एंड इसके बाद हम लोग अब क्या करेंगे कि इसे अभी लॉक लगा देते हैं यहाँ पे। एंड उसके बाद जो कि है अब हम लोग को दूसरा स्टेप ये करना है कि इसमें जो गैप्स वगैरह क्रिएट हुआ है इधर में स्क्रीन में जो कि मैंने आपको दिखाया था, उसको हम लोग को बंद करना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये गैप्स रह जाता है तो दोबारा से जो कि है गंदगी ढुकेगा अंदर, तो इसलिए जो कि हम लोग को ये गैप्स को बंद करना पड़ेगा। गैप्स बंद करने के लिए जो कि है मैं इस गम का इस्तेमाल करने वाला हूँ, ये ग्लू का। ये जो ग्लू है ये मैंने मार्केट से ख़रीदा है, फ़ोन वगैरह के लिए होता है, फ़ोन वगैरह अगर चिपकाना वगैरह होता है स्क्रीन वगैरह के लिए ही बना हुआ है स्पेशली, ठीक है। ये ग्लू जो कि है लगभग अस्सी से सौ रुपये में आपको मिल जाता है, चाइना का प्रोडक्ट है। तो इस टाइप के ग्लू से जो कि है आप फ़ोन को स्टिक कर सकते हो। ये ग्लू जो कि होता है थोड़ा रबरी टाइप का मटेरियल रहता है, रबड़ जैसा मतलब कि छूटता है, आपने भी देखा होगा इस टाइप का ग्लू। तो इस टाइप के ही ग्लू से आपको स्क्रीन को चिपकाना है। तो फटाफट जो कि है मैं स्क्रीन के गैप्स में जो कि ये ग्लू भर देता हूँ ताकि ये चिपक जाए अच्छे से। तो दोस्तों ये ग्लू को आपको क्या करना है, सिंपली इधर गैप्स जो है उसमें थोड़ा सा और नाखून से गैप क्रिएट करना है एंड इसके अंदर में ग्लू को आराम से भर देना है, ठीक है। इसको स्क्वीज कर करके आस्ते आस्ते जो कि ग्लू को अंदर भर देना है। तो फटाफट जो कि मैं चिपकाता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ। तो दोस्तों तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने ग्लू पूरा में लगा दिया है इधर, और अभी मैं इसे इधर प्रेस करके रखा हूँ क्योंकि अगर इसको प्रेस करके नहीं रखूंगा तो फिर गैप रह जाएगा, ठीक है। अभी प्रेस करके रखा उसको तो थोड़ी देर तक रखना पड़ेगा ताकि ये सूख जाए, इसका गैप फिल हो जाए। इसलिए जो कि है मैं इधर रबड़ बैंड्स लगा रहा हूँ, आप भी चाहो तो रबड़ बैंड्स लगा सकते हो। रबड़ बैंड लगाने से क्या होगा कि आपको पकड़ के नहीं रखना पड़ेगा, इधर जो कि है दबे दबे रहेगा तो इधर जिसकी है मैं रबड़ बैंड्स कुछ लगा देता हूँ ताकि ये पकड़ ले अच्छे से। तो दोस्तों तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने इधर जो कि रबड़ बैंड्स लगा दिया ताकि ये जो कि है अच्छे से सूख जाए यहाँ पे रखे रखे। तो हम लोग जो कि है इसको लगभग आधा एक घंटे तक के लिए छोड़ देंगे, तब तक ये सूख जाएगा। एंड सूखने के बाद जो कि है ये हमारा पूरा रेडी हो जाएगा। तो इसी तरीके से आपको रबड़ बैंड लगा देना और सूखने का इंतजार करना है। जब आपका सूख जाता है तो आप रबड़ बैंड सब खोल देना एंड पूरा स्क्रीन वगैरह जितना भी आपका ऊपर से हाथ लगाया था आपने जो गंदा वगैरह है उसको साफ कर देना। एंड साफ करने के बाद नॉर्मली जैसे आपका बैक कवर वगैरह लगा के जितना ये सब रहता है ये सब लगा के फिटिंग कर देना। एंड फिटिंग करने के बाद जो आपका फ़ोन है वो बन के रेडी हो जाएगा। एंड उसके बाद जो कि है कि आपके कैमरा में कभी भी गंदगी नहीं जाएगा, क्योंकि मेन प्रॉब्लम जो गंदा जाने का रहता है वो इधर का ऊपर का गैप्स रहता है, जो कि आपको नज़र भी नहीं आता है। पर अगर आप नाखून लगा के देखोगे तो इधर जो कि हल्का हल्का गैप क्रिएट हो जाता है स्क्रीन में, जिसकी वजह से ही गंदा जाता है फ्रंट कैमरे में, ठीक है। तो आपको यही करना है कि आपको गैप को फिल करना है उधर ग्लू डाल के, जो ग्लू मैंने आपको दिखाया इस टाइप का ग्लू आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। कोई भी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप वगैरह आप वहाँ पे जाओगे तो वहाँ पे भी मिल जाएगा, या अगर आप खुद से नहीं करना चाहते हो तो मेरा वीडियो दिखा के आप उन लोगों से ही करवा सकते हो, ठीक है। वो लोग ये करके दे देंगे, आपको सिंपली गैप्स को फिल करना है, ये ग्लू लगा के बस गैप्स आप फिल करोगे क्लीन करने के बाद तो दोबारा से आपके कैमरे में गंदगी नहीं जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया। अगर ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना, और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।